हेलो गेमर्स वेलकॉम टू दे न्यू वीडियो जहां आज अपन 5 best made in इंडिया गेम्स के बारे में जानेंगे ताकि हर कोई जो बोलता है इंडिया में अच्छे गेम्स डेवलप नहीं होते उनसे अपन ये बोल पाए हमारी लिस्ट का पहला गेम है जिसमें फिलाल दो मोडस एवलिबल है पहला है ये लेम्स ट्री जिसमें दो ट्रेटर्स रहेंगे और 8 एजेंट्र को सारे टास्क कम्नेरे रहेंगे बचिते बचातेwriteर से और traitor का काम रहेगा सारे task complete होने के पहले सभी agents को मानने का और इसका दूसरा mode है zombie attack इसमें 9 agents रहेंगे और एक zombie agent को 180 seconds survive करना रहेगा या task complete करने रहेंगे वहीं zombie सब agents को infect करके zombie में convert कर देगा और हाँ एक mode red light green light अभी coming soon में हैं और हाँ play with friends में voice chat का भी support मिल जाएगा चलिए आते हैं second game पे जो है ये एक बहुत कमाल के graphics वाला first person shooter game है जिसमें होता क्या है एक post-apocalyptic world में आप एक last survivor है जिसको अब अपना reason पता करना है अकेले survive करने का इस game के visuals, locations बहुत कमाल के हैं साथ ही controls में भी आपको कोई देख करनी आएगी इस game का funda एकदम simple है survive करने के लिए जो भी चाहिए वो collect करो guns, ammo उठाओ और रास्ते में आने वाले zombies को मारते चलो और ये एक offline game रहेगा चलिए आते हैं third game पे जो है mini shooters ये एक first person shooter game है जिसे online और offline दोनों में ही प्ले कर सकते हैं offline mode में survival और team deathmatch के साथ number of players select करके play कर लो और online mode में survival team deathmatch के साथ zombie escape भी है और इसके साथ ही characters के outfit वगेरा भी customize कर सकते हैं weapons में pistol, rifle, smg, plasma, shotgun, sniper, launcher जैसे बहुत तगड़े तगड़े weapons हैं और उन्हें upgrade करने का भी option है और हाँ grenades, smoke grenades, flashbang और medikits भी मिलती रहती है गेम में autofire का भी option है पर उससे थोड़ा easy हो जाता है play करना तो मैं तो off करके play करना recommend करूँगा और हाँ maps भी 6 available है dockyard, simple military, airport, alpine woodland, desert और shooting city चलिए आते हैं fourth game की तरफ जो है mask gun ये तो बहुत सही गेम है ये गेम एक first person shooter रहेगा जिसके graphics भी बहुत अच्छे है और gameplay experience भी बहुत सही देगा बात करें इसके game modes की तो team death match, death match और rumble mode available है और weapons में rifle, smg, melee weapons, sniper, shotgun और pistol वगेरा सब मिल जाएगा और even weapon skins भी purchase कर सकते हैं और weapons को भी upgrade कर सकते हैं और हाँ characters वगेरा को भी customize कर सकते हैं और इस game में भी manual और autofire दोनों को ही set कर सकते हैं तो अगर try नहीं किया है तो इस game को तो ज़रूर try करना चलिए बढ़ते हैं 5th game की तरफ जो है Scarfall ये game मैंने इसके release के time पर try किया था तब बहुत bugs वगेरा थे gameplay भी इतना smooth नहीं था लेकिन अब तो ये game बहुत सही हो चुका है एक दो मक्कन gameplay experience देगा बात करें इसके game modes की तो classic mode जिसमें 40 players उतरेंगे battlefield में सभी को 3-3 life मिलेगी और 10 minute का game रहेगा और map भी undermined करेगा फिर आते हैं survival mode पे जिसमें 100 players उतरेंगे battlefield में और 25 minutes का time दिया जाएगा और team death match mode में boneyard और arsenal map मिल जाएगा play करने जो की एक 4 vs 4 और 5 minute की battle रहेगी और वैसे इसमें weapons वगेरा की skin वगेरा सब कुछ है ही चलिए that's it for today guys hope आपको कोई game तो पसंद आई गया होगा और channel पर और भी made in India games है तो उन्हें भी check out जरूर कर लेना चलिए मिलते हैं next video में जल्दी ही